Hello दोस्तों, मैं homeopathic physician doctor Ateeq Ahmed. आज हम देखते हैं कि बच्चों में जो सर्दी लग जाती है तो बच्चों में सर्दी लगने की होम्योपैथिक दवा जो कि बेस्ट काम करती है। और सर्दी लगने पे बुखार हो जाता है, खांसी हो जाती है, सर्दी लग जाती है, कभी कभी बच्चों में पसली चलने लगती है, तो इस सब में बहुत ही कारगर दवा है। तो ये कंडी कंडीशन इसमें ये है कि अगर बच्चे जैसे फर्श पे खेल रहे हैं, ठंडे फर्श पे खेल रहे हैं और फर्श पे खेलने से उनको ठंडी लग गई, या बच्चे पता लगा पानी में खेल रहे हैं, पानी मिल जाता है तो बच्चे बहुत अच्छे से खेलते हैं, मन लगा के खेलते हैं, पानी में खेलते खेलते वो काफ़ी भीग गए, उनको सर्दी लग गई। और अक्सर बच्चों को पानी में भीगने में अच्छा लगता है, पानी पा जाते हैं तो उनको बहुत मज़ा आता है और उसके बाद फिर भीगने के बाद फिर सर्दी लग जाती है। तो ऐसे कंडीशन में सर्दी लगने के बाद फिर उनको ज़ुकाम, बुखार और खांसी और कभी कभी पसली चलने लगती है। तो ऐसे कंडीशन में ये एक मेडिसिन होम्योपैथिक मेडिसिन है जो कि बहुत ही कारगर मेडिसिन है, बहुत अच्छी रिजल्ट है। हम अपने बच्चों को इसी दवा दे करके जो है खा करके बच्चे बड़े हो गए हैं हमारे। तो हम देखते हैं कि ये मेडिसिन कौन सी है। तो इसमें एक मेडिसिन इस कंडीशन में नक्स वोमिका मेडिसिन दो सौ पावर में दस दस मिनट के डिफरेंस पे दो खुराक पहले दे दिया जाए। अगर लिक्विड में है तो कम से कम तीन तीन बूंद थोड़ा सा पानी में डाल के दे सकते हैं, या गोली में है तो तीन तीन गोली थोड़ा से डायरेक्ट जबान पे दे दीजिए। तो नक्स वोमिका दो सौ पावर में देने से बिल्कुल से खांसी बुखार या बुखार भी है तो तुरंत ही आराम मिलना शुरू हो जाता है, बुखार डाउन हो जाना शुरू हो जाता है। और इसके बाद फिर बेलाडोना मेडिसिन थर्टी या दो सौ पावर में और फेरम फास्ट सिक्स एक्स में, ये दो मेडिसिन ऐसी कंडीशन में ये लगातार देनी है। तो बेलाडोना दो सौ पावर में या थर्टी पावर में तीन तीन गोली दिन में तीन बार देना है, कम से कम तीन बार या चार बार दे दिया जाए। और फेरम फास्ट भी सिक्स एक्स पावर में तीन तीन गोली देना है, तीन बार चार बार दे सकते हैं। तो ये दोनों दवा देने से और नक्स वोमिका सबसे पहले दो खुराक दे देने से एक दो दिन दे दिया जाए तो ये प्रॉब्लम बच्चों की सही हो जाती है। और अगर पसली चल रही है, चलने वाली होती है या चल चल रही होती है तो पसली भी कंट्रोल हो जाती है। और ऐसी कंडीशन में अगर पसली चल रही है और इन दवा से अच्छा कंट्रोल ना हो रहा हो तो एक मेडिसिन होती है एंटीम टार्टेरिकम, साथ में एंटीम टार्टेरिकम दो सौ पावर में या थर्टी पावर में ये भी तीन तीन गोली दिन में तीन चार बार दे देने से बच्चों की जो प्रॉब्लम रहती है सर्दी जुकाम की या पसली चल रही है तो वो सब धीरे धीरे सही हो जाती है।
तो एक केस हम देखते हैं कि एक जो है एक साल का बच्चा था और वो उसकी माँ बताने लगी कि ये डॉक्टर साहब जो है पानी पाता है तो खूब खेलता है और पानी खेलता है, उसके बाद फिर जो है इसको बुखार आ जाता है और इसको सर्दी पकड़ लेती है, नाक बहती है, कभी कभी खांसी भी आती है और अगर दवा ना कोई करो तो फिर पसली चलने लगती है। पसली चलने लगती है तो फिर बहुत परेशानी होती है और फिर एलोपैथी डॉक्टर के पास ले जाना पड़ता है और वहाँ पे सिकाई करना पड़ता है, तभी कंट्रोल हो पाता है। तो ऐसे केस में हमने देखा कि नक्स वोमिका दो सौ पावर में हमने दे दी सबसे पहले खाने के लिए दो खुराक और उसको वेलाडोना दो सौ पावर में और फेरमफास सिक्स एक्स में, ये दोनों दवा दिन में तीन बार या चार बार रेगुलर खिलाने के लिए दे दी। तो ये दो तीन ये तीनों दवा से उसका बुखार सही हो गया और जो सर्दी लगी थी उसकी खांसी वांसी जो आ रही थी और दवा देने से ही तुरंत कंट्रोल होना शुरू हो गया और पसली जो चलने लगती थी फिर पसली भी नहीं चली, पसली चलने की कंडीशन नहीं आई, पहले से ही कंट्रोल हो गया। तो दोस्तों बच्चों के इस कंडीशन में जब बच्चे घर में ज़मीन पे या फर्श पे खेलते खेलते उनको सर्दी लग जाती है या वो पानी में पा जाते हैं तो पानी में खेलते रहते हैं और ऐसी कंडीशन में अगर उनको सर्दी बुखार हो जाए सर्दी लग के, तो ऐसी कंडीशन में ये नक्स वोमिका, वेलाडोना और फेरमफास ये तीनों दवाएं जो जिस पावर में जैसे हमने बताई है उस तरीके से खिलाया जाए। तो दोस्तों मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ना किए हो तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे हम हेल्थ संबंधी कोई भी वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। ओके।